तो दोस्तों आप देख रहे हैं Sports Yaari. सबसे पहले चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब सब्सक्राइब भी कर लें। मनोज हैं और T20 world cup आपको पता है ना, कुछ ही दिनों बचे आने में, तो वेस्ट इंडीज की टीम आ गई है। मनोज, सबको इंतजार होता है, ये बात अलग है वो क्वालिफायर खेलेंगे उसके बाद आएंगे, पर सबको इंतजार होता है वेस्ट इंडीज की टीम का। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले दिखाते हैं टीम, दिखाइए।
बिल्कुल बिल्कुल। सबसे बड़ा उसमें वही है कि स्क्वाड में आपको जो है कि न रसल है यहाँ पर, न ही नरेन है। तो नरेन के लिए तो हम जैसे बात भी कर रहे थे कि उन्होंने पिछली बारी भी वो है अवेलेबिलिटी का, लेकिन रसल का शायद वही हुआ है कि जो जिस तरीके से डिस्कशंस हुए थे, उन्होंने कोच की तरफ से जो बयान आना, फिर उनका काउंटर मेरे ख्याल से इंस्टा पर उन्होंने पोस्ट लगाया था, तो उसकी उनको एक तरीके से बात बनी नहीं है अभी।
हम्म
और Nicholas Pooran कप्तान, Rovman Powell vice captain, Yannic Cariah, ये जो है कि अनकैप्ड खिलाड़ी भी कुछ ऐड किए गए जिनमें से एक ये हैं। इसमें Johnson Charles आप बता रहे थे कि तगड़ी बल्लेबाजी कर रहे हैं, उनको वापस ले आए। Sheldon Cottrell की हम उस टाइम बात कर रहे थे कि थोड़ा सी इंप्रूवमेंट भी दिखी है, वो आगे हैं। Shimron Hetmyer हैं, Jason Holder हैं। उसके बाद आप देखेंगे Akeal Hosein, इनकी तरफ से best spinner, Alzarri Joseph, Brandon King, Evin Lewis, Kyle Mayers. Lewis की भी वापसी हो गई, जो एक बार बार डिस्कशन में रहता है कि लुइस को भी इंजरी वगैरह और इस चक्कर में वो बाहर रहे हैं। फिर Kyle Mayers हैं, Obed McCoy, Raymon Reifer, इनका शायद मुकाबला भी ये खेल भी रहे हैं और अच्छा बैटिंग कर रहे थे, मतलब कि टीम तो नीचे लगी हुई थी।
हम्म
ये भी एक है कि जिनको मेडन कॉलअप है। और Odean Smith, यहाँ पर जो हम बात करते हैं कि रोमेरियो शेफर्ड या फिर Odean Smith, तो बॉलिंग ऑप्शंस क्योंकि उन्होंने जो है शिमरन सॉरी Sheldon Cottrell वगैरह ऐड कर लिए हैं, तो यहाँ से ये मिस आउट हो गए हैं। और Obed McCoy एक फास्ट बॉलर के रूप में रहेंगे, फिर आपके Jason Holder एक फास्ट बॉलिंग ऑप्शन उनके पास हो जाते हैं, Alzarri Joseph का वहाँ पर नाम है, लेकिन हेडन वॉल्श जूनियर जो लगातार इस टीम के साथ रहते हैं वो बाहर गए, तो उनकी जगह पर Yannic Cariah जो आर्क हैं वो भी मेरे ख्याल से लेग स्पिनर हैं।
पिछ, पिछला T20 world cup से इस T20 world cup में टीम कितनी बदल गई मनोज? देख,
पूरन हैं, पॉवेल हैं, कॉट्रेल मेरे ख्याल से तब भी थे, हेटमायर भी हैं, होल्डर भी हैं, Akeal Hosein भी थे, हाँ बाद में ऐड हो गए थे, Akeal Hosein भी हो गए, जोसेफ मेरे ख्याल से नहीं थे, Brandon King थे नहीं थे, Evin Lewis को इंजरी थी उस टाइम पर भी, हम्म मेयर्स नहीं थे, Obed McCoy थे, इंजर्ड हो गए थे, और Odean Smith भी नहीं थे।
हम्म होल्डर रिजर्व में थे, बाद में आए थे, Obed McCoy बाहर गए थे। हम्म नहीं थे, किंग नहीं थे, नहीं थे, पता नहीं चल रहा था, मेयर्स नहीं थे, Obed McCoy थे, आए थे, रीफर नहीं थे, ओडन Smith नहीं थे। तो ये क्योंकि पिछले बार गेल वगैरह सब जो गेल
तो मतलब कि लगभग आधी टीम जो है पिछले, लैंडल सिमंस भी थे शायद, फ्लेचर भी थे पिछली बारी क्या,
वो भी तो थे हमारे रोस्टन चेस, नहीं ऐसे ही रखी, वो बड़ी वाली टीम दिखाई, वो अच्छी दिख रही है, ये मत दिखाई, अब बड़ी वाली टीम रहने दीजिए, हाँ ये ठीक है।
रॉस्टन चेज भी थे। हम्म
तो ये जो टीम है तो ये आ चुकी है। और यार Johnson Charles जो अभी जो सीपीएल खेल रहे हैं वो कैरिबियन प्रीमियर लीग, उसमें बड़े अच्छे फॉर्म में, और Johnson Charles भी उम्र ज़्यादा नहीं है, तैंतीस साल की हो गई है, बड़े अच्छे फॉर्म में भी है, इंटरनेशनल खेला हुआ भी है उन्होंने, तो ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं खेला है या बॉलर्स को जानते नहीं है या बहुत यंगस्टर है।
बट हाँ ये है
बट ये मतलब ये देखना होगा कि वो क्या उनकी स्टार्टिंग इलेवन में वो रहेंगे, क्योंकि ऑब्वियसली आपको पता है कि Evin Lewis और Kyle Mayers अगर आप एज एन ओपनर देख रहे हो तो लुइस और मेयर से ही आपको स्टार्ट करनी चाहिए।
नहीं, ब्रैंडन
फिर आपके पास वन डाउन का जो स्लॉट बचता है, हाँ, क्योंकि चार्ल्स मुझे लगता है कि थोड़ा सा मतलब कि अच्छे क्वालिटी फास्ट बॉलिंग अटैक के सामने, क्योंकि उनको देखा भी मतलब कि मारते तो बढ़िया है, बट जब जब देखा था सीपीएल में अभी इस बारे मैंने उनकी उतनी उतनी ज़्यादा बल्लेबाजी देखी नहीं, बट उनको भी वही कि क्लोज टू बॉडी अच्छी फास्ट बॉलर कोई हो, बढ़िया लाइन लेंथ से करें तो थोड़ा सा वो भी वहाँ पर ही फंसते हैं।
नहीं, मैं तो जाऊंगा Johnson Charles के साथ। अगर हम्म
फिर वन डाउन का एक ऑप्शन बचता है, अगर आप चार्ल्स को ओपन कर रहे हैं तो लुइस या मेयर्स में से किसी एक को वन डाउन डालोगे। फिर बाकी ऑप्शन जो है उनके पास Nicholas Pooran चार से नीचे तो उनको नहीं जाना चाहिए।
हम्म हम्म।
फिर आपके पास Shimron Hetmyer हो जाएंगे पाँच, Rovman Powell छः हो जाएंगे, फिर आपके पास Jason Holder सात पर हो जाएंगे, उसके बाद Akeal Hosein एक बॉलर रहेंगे, Obed McCoy एक बॉलर रहेंगे, Sheldon Cottrell एक बॉलर रहेंगे, और एक आप और बॉलर ऐड कर सकते हो, या फिर अगर आपको, हाँ मैं वही कह रहा हूँ कि वो एक ऑप्शन और जो आपको ऐड करना वो Odean Smith, अल्जारी, या फिर आपको स्पिन में
नहीं, अल्जारी Obed McCoy भी आपके पास है। डेथ में कौन डालेगा? डेथ में I think डालेंगे Holder and McCoy.
यार होल्डर डालते हैं, होल्डर ने भी निराश ही किया था पिछले आईपीएल में खैर, और Obed McCoy हैं वहाँ पर उनके लिए ऑप्शन, तो ये दोनों नाम उस, उस तरीके से रहेंगे।
McCoy
Sheldon Cottrell को एक कोशिश यही रहनी चाहिए इनकी कि भाई ख़त्म कर दें चौदहवें पंद्रहवें सोलहवें सोलहवें ओवर तक उस तरीके से रहेगा।
new ball,
तो ये सारी की सारी चीज़ें। कुछ लोग कहते हैं कि भाई ओशेन थॉमस कहाँ हैं, रसल और सुनील नरेन कहाँ हैं, तो ये तो भाई वही लग रहा है कि उनकी बात बनी नहीं जो डिस्कशंस हुए होंगे, और वो लगातार खेलते भी कहाँ हैं यार वेस्ट इंडीज़ से, हम जो बात कर भी रहे थे कि शायद वो वापस आए ना आए।
वो उनका यार पिछले साल आपने यहीं खड़े होकर वीडियो किया था, मुझे याद है, तो आपने कहा था नो नरीन, और I think मुझे याद है पिछले साल भी पोलार्ड ने, क्योंकि नरीन को लेके बहुत बात चल रही थी, और पोलार्ड ने I think पिछले बार तो वही थे कप्तान, उन्होंने आके कह दिया था कि नहीं भाई नरीन से ऐसा कुछ नहीं है, तो आप उम्मीदें ना बांधें, नो नरीन, पहले ही बोल दिया था।
हाँ हम्म नरेन ने शायद अवेलेबिलिटी का बोला था कि मैं अवेलेबल नहीं हूँ, मतलब अपने आप को उन्होंने अवेलेबल नहीं रखा था।
हम्म बट यार रसल का मतलब टू बी ऑनेस्ट अगर आपका विवाद है सारी चीज़ें, उसका टीम पर फर्क नहीं पड़ना चाहिए
यार रसल का वो अगर आपको इंस्टा पोस्ट मिलता है जो उन्होंने उस टाइम मेरे ख्याल से फिल सिमंस ने कुछ चीज़ बोली थी,
यार, बेवकूफ़ी वाली चीज़ है यार, मतलब आप सफ़र कर रहे हो,
तो अब यार देखो फिर ये है कि भाई दोनों तरफ की गलती थी ना। फिल सिमंस ने भी बोला कि भाई मैं हाथ पैर नहीं जोड़ सकता, मैं भीख नहीं मांग सकता, तो रसल ने भी फिर बोल दिया जी फिर ठीक है जी आप नहीं कर सकते, तो हमारा भी एक था कि मुझे पता था कि ऐसा ही कुछ होना है।
अल्टीमेट सफ़र, अल्टीमेट सफ़र कौन कर रहा है?
अगर उनका रसल का वो पोस्ट मिलता है तो वो ज़रूर दिखाएं। रोमेरियो शेफर्ड, हाँ जो नाम जो नहीं है जो लगते हैं उन्होंने उनके साथ, रोमेरियो शेफर्ड नहीं है, हेडन वॉल्स जूनियर नहीं है, वहाँ पर आपको कॉल लेनी थी हेडन वॉल्स की जगह Yannic Cariah जिनकी मैं बात करूँ वो तीस साल के हैं, वो भी उनको मेडन कॉल अप शायद फर्स्ट इलेवन में ना हो वो भी। उसके अलावा जो आपके पास फेबियन एलन कोई लोग पूछें तो फेबियन एलन भी नहीं है, फेबियन एलन थे शायद पिछली बारी की वर्ल्ड कप वाली टीम में वो थे वहाँ पर, तो वो भी नहीं है।
पिछली बार थे,
रसल और नरेन बिल्कुल नहीं है। अब ये देखने कि भाई ये कंपेरेटिवली इन्होंने वो नाम तो है नहीं इनके पास वैसे रेपुटेशन वाइज कि जी रसल होते नरेन होते, अब इनको भी Shimron Hetmyer, Nicholas Pooran, बड़ा टाइम हो गया सर्किट पर खेलते हुए, तो अब फाइनली इनको इम्पैक्ट Evin Lewis, हाँ तो ये सारे के सारे अब भाई अब ये बताएं ना, अब Evin Lewis, Kyle Mayers, Shimron Hetmyer और आपके Nicholas Pooran, ये चार तो होंगे ही होंगे प्लेइंग इलेवन में, तो चारों ही लेफ्ट ही हो गए आपके।
डिलीवर करना पड़ेगा अब भाई, ये भी बट
चार लेफ्ट हैंडर्स हो गए, तो ये बोलेंगे कि हमें बीच में मिडिल ऑर्डर में एक राइट ही चाहिए, तो वो एक Brandon King बनता है और एक Johnson Charles जो आप कह रहे हैं कि आप ओपन कराना चाहेंगे भी उनसे, तो वो ऊपर हो गए। फिर तीन पर किसे करते हो, मेयर्स को करना सही है इस टाइम पर या फिर लुइस को, या फिर दोनों में से किसी को नहीं और Brandon King हो, तो वो भी देखना पड़ेगा क्योंकि Brandon King शायद बीच में चार बार पर वो वनडे में भी खेलने आ रहे थे मेरे ख्याल से।
पर Brandon King नहीं, उस पर तो Raymon Reifer जैसे खिलाड़ी भी वैसे हैं वहाँ पे, बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने
वो अगर एक बार आपको पोस्ट मिले आंद्रे रसल का जिसकी हम बात करने, तो हाँ।
मिल जाएगा, आकाश अगर ढूंढ के दे वो सारी चीज़ें। लेकिन मनोज अब कितना मतलब एक आप इस चीज़ को वेस्ट इंडीज़ की टीम को ऐसे देखते हैं कि यार इन पर एक्सपेक्टेशंस का बोझ नहीं होगा, अब एक नई टीम है, क्योंकि पुराने साल जब पिछले साल जब टीम आई थी तो टू बी ऑनेस्ट देख के लग रहा था भाई ये टीम कुछ नहीं करने वाली, क्योंकि गेल का फॉर्म गया गिरा हुआ था, पोलार्ड स्ट्रगल कर रहे थे, ड्वेन ब्रेवो का भी ये हो गया था कि यार बस कर रहे हैं किसी तरह वो चल रही है, गेंदबाजी तो खैर उनकी अच्छी होती है पर बल्ले से आपको उतनी ज़्यादा चीज़ लगे, और टीम ऐसा लग रहा था कि नाम बड़े बड़े हैं, रेपुटेशन वाइज वाइज है, बट कुछ कर नहीं पाएगी, और अंतिम में वही देखने को मिला था।
हम्म मतलब पिछले साल से लेकर अब तक अगर आप देखो तो वेस्ट इंडीज ने एक तरीके से ये कहना गलत नहीं होगा कि उन्होंने कुछ किया ही नहीं है टी ट्वेंटीज में, तो वो है कि अब थोड़ा सा <clears throat> हाँ सीरीज हार रहे हैं।
हम्म घर में सीरीज हार रहे हैं वो।
और देखो बॉलिंग में भी Akeal Hosein एक ऐसा है नाम जिस पर आप रिलाई कर जाते हो, आपको भरोसा रहता है कि थोड़ा बहुत जो है।
हम्म हम्म
बाकी है कि Obed McCoy कभी चार पांच विकेट लेते तो कभी वो साठ भी करा देते हैं, उस तरीके से चीज़ें।
हम्म
तो कंसिस्टेंसी लाने वाली बात है ना कि चाहे बैटिंग ग्रुप है चाहे बॉलिंग ग्रुप है, इनके जो स्ट्रगल करने की वजह है, उनके स्ट्रगल करने की वजह ये है कि भाई कंसिस्टेंट नहीं है ये।
हम्म हम्म हम्म।
जैसे हेटमायर, पिछली बारी हेटमायर को शायद थोड़ा ऊपर खेलना चाहिए था, जब वो अच्छे रंग में थे तब उनसे ऊपर बैटिंग नहीं करवाई गई थी, इस बारी करवाई तो वैसा नहीं हुआ। Nicholas Pooran वही है, कभी हॉट एंड कोल्ड उसी तरीके से रहते हैं।
एक भाई लिख रहे हैं, एक भाई कह रहे हैं आयुष की भाई टीम दिखा यार, दिखा दे यार टीम, और एक भाई कह रहे हैं अभिषेक ठाकुर ये है मेरिट बेस टीम, उनका कहने का मतलब है कि मेरिट पे टीम आई, तो देख ले भाई जो मेरा भाई कह रहा था आयुष की टीम दिखा देना। और सवाल यही लिख रहे ज़्यादा लोग, सुनील नरीन क्यों नहीं खेलते हैं, क्या हुआ रसल का?
हम्म
रसल का तो चूंकि यार थोड़ा विवाद हो गया था अभी, जो कोच है फिल सिमंस, उसमें ये विवाद था थोड़ा सा, आप टीम भी देखते रहिए, हम आपको बता भी देते हैं। उसमें विवाद ये था कि फिल सिमंस ने कह दिया था कि वो नहीं खेलते तो मैं किसी के हाथ पैर नहीं जोड़ूंगा। तो कहीं ना कहीं रसल ने भी स्टोरी लगाई थी और रसल का कहना यह था कि यार मेरा सारे डिस्कशन इनसे पहले से हो रखे हैं, जब मुझे वर्ल्ड कप खेलना होगा मैं आ जाऊंगा, लेकिन बाकी मैं टी ट्वेंटी लीग दुनिया में खेलता रहूंगा। तो वो विवाद कहीं ना कहीं जब टीम हारने लगी तो फिल सिमंस ने शायद उन पर कह दिया।
हम्म
अब वो दोनों ही बेटर जानते हैं कि आपस में उनका कन्वर्सेशन क्या हुआ और उसका कहीं ना कहीं टीम में नहीं देखने को मिल रहा है अब आपको रसल, तो शायद उसका एक बहुत बड़ा रीज़न है, या खुद मना कर दिया उन्होंने अवेलेबिलिटी पे। और ये थोड़ा वेस्ट इंडियन के साथ रहा है, चाहे वो सुनील नरीन हो या कुछ हो, उनको फ़र्क नहीं पड़ता, वो they played their T twenty leagues and all, money तो आता जाता रहता है, तो शायद उसका उतना वो भी नहीं होता है।
तो वही बाकी उनका वो भी देखना है कि किस तरीके से परफॉर्मेंस ज़रूरी है, क्योंकि इन्होंने जो है उधर से आगे आना है, तो एक बार वो भी दिखा दीजिए क्योंकि इनको क्वालिफायर पहले खेलना है और फिर जो है आगे ही आएंगे। तो इनको मेरे ख्याल से जिम्बाब्वे वाले सेम ग्रुप में जिम्बाब्वे भी है, आयरलैंड भी है, तो वहाँ पर भी इनको एक फाइट देखने को मिल सकते हैं। ऐसा नहीं होगा कि बड़ा आसान सा रास्ता है, बाकी की टीमें जो है बहुत हल्की हल्की हैं वहाँ पर।
आयुष भाई कह रहे हैं शे होप क्यों नहीं है, अगर वो होते तो बहुत जल्दी हार जाती है, अभी इनके चांसेस हैं।
नहीं नहीं, शे होप का तो यार अभी मुश्किल ही बनता है, अभी नहीं बनता उनका उस तरीके से परफॉर्मेंस।
शे होप चांस ही नहीं। हम्म।
तो ये वो भी दिखा दीजिए जो क्वालिफायर में जो इनका ग्रुप है, जिस तरीके से परफॉर्मेंस उनकी वहाँ से रहेगी और सारी की सारी चीज़ें जो हम बात कर रहे हैं।
जो अभी रजत आपने प्ले किया था थोड़ी देर पहले जब उस टाइम चल रहा था, ग्रुप्स में कौन कौन सा है वो सारी चीज़ें बता तो मैं सवाल लेता हूँ।
हम्म
ये आप देख सकते हैं, ये ग्रुप्स था ए और बी। तो ए में आप देख सकते हैं श्रीलंका, नमीबिया, नीदरलैंड और यूएई की टीम है। वहीं ग्रुप बी में आपको देखने को मिलेगा ये क्वालिफायर्स खेलेंगे आयरलैंड, स्कॉटलैंड, वेस्ट इंडीज़ और जिम्बाब्वे। तो आयरलैंड भी यहाँ एक अच्छी टीम है, स्कॉटलैंड को भी आप हल्के में ले सकते हो और जिम्बाब्वे भी धीरे धीरे अच्छा करते आ रही है। नो डाउट उनका ओडीआई साइड बड़ा अच्छा है, टी ट्वेंटी में थोड़ा आपको देखना पड़ेगा, पर टीम टी ट्वेंटी में अपने दिन पर किसी का भी खेल ख़त्म कर सकती है और खेल बिगाड़ भी सकती है। तो मनोज,
तो इनको वहाँ पर भी थोड़ा सा चैलेंज तो फेस करना पड़ेगा, क्योंकि जिम्बाब्वे अभी जैसा खेल रही है, आयरलैंड जैसा खेल रही है, तो देखते हैं कि अगर ये लगातार मेंटेन कर सके तो स्क्वाड यही है जिसमें से वही चीज़ है कि भाई कि ना रसल है ना नरेन है, मतलब एंड ऑफ एन ईरा भी हो गया एक तरीके से यहाँ पर भी टी ट्वेंटी क्रिकेट में वेस्ट इंडीज़ के लिए, क्योंकि पोलार्ड ने रिटायरमेंट ले ली थी, रसल नरेन लगता था कि क्या पता जी कभी वापस आएंगे नहीं आएंगे, बट
ये फ्यूचर तो नहीं होने वाला टी ट्वेंटी का क्रिकेट का, मतलब खैर West Indies is not a country, वो तो सारे द्वीप बन के बनते हैं, बट ऐसा तो नहीं कि यार मतलब जब ये लीग्स को अगर इस तरह आप खोल दोगे तो
किस चीज़ में हम्म हम्म बट इनको भी वो करना चाहिए कि एज मोटिवेशन लेना चाहिए यार, लेगेसी है, एक ही टीम जीती हुई है ना दो बारी, दो बारी तो एक ही टीम जीती हुई है।
you know 2016 2016 जब वो टीम आई थी, टू बी ऑनेस्ट इनको वेस्ट इंडियंस को ये चीज़ ध्यान देना चाहिए। वैसे खैर कोई वेस्ट इंडीज से हमें सुनता नहीं है भाई, बट इनको भी ये होना चाहिए कि 2016 में एक टीम के पास मोटिवेशन थी जब वो आई थी, उन्होंने बोला कि हमारे साथ बोर्ड उतना अच्छा नहीं कर रहा, हमें सुलूक नहीं था, बट वो जीतने के बाद उन्होंने वो चीज़ कही थी
हाँ हाँ उन्होंने तो सैमी ने भी बोला था कि पता नहीं मैं कप्तान रहूं ना रहूं, इसके बाद क्या होगा जीतने के बाद भी।
ना रहूं, सारी चीज़ें जीतने के बाद भी। तो एक
तो अभी ये है कि इनको भी थोड़ा सा यार कि बहुत ही मतलब जिसे कहते हैं ना कि एक निराशाजनक, जिसको आप मतलब कहते हो कि यार ये क्या ही खेल रहे हैं, उस तरीके की परफॉर्मेंस हुई है। तो इतना भी बुरी टीम नहीं आई अगर आप टी ट्वेंटी में उस तरीके से देखो, फायर पावर पूरी की पूरी है, एक्सप्लोसिवनेस पूरी है, थोड़ा सा हाँ कंसिस्टेंट अगर हो जाएंगे तो आप थोड़ा सा बेटर एक एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करोगे, और वेस्ट इंडीज़ के साथ एंटरटेनमेंट हमेशा जोड़ी जाती है, तो वो कम से कम वो एंटरटेनिंग ब्रांड ऑफ क्रिकेट आपकी देखने को मिले।
आप लीग्स भी दुनिया के खेलते हो अलग अलग।
तो ये उनका स्क्वाड है, इनका कह सकते हैं भाई कि एंड ऑफ एन ईरा वहाँ पर हो गया है। तो
चलते हैं फिर दोस्तों, अभी टीम आपको बतानी थी, अब आपको जब टीम देखनी हो Sports Yaari में आए और टीम देखे और हमारी बातें भी सुन लें।
हम्म
तो ये वो फिल सिमंस का we can't beg people to play for West Indies, ये उन्होंने कहा था, फिल सिमंस जो कोच हैं।
हम्म
फिर उसके बाद रसल ने कुछ कर दिया था और ये विवाद बढ़ता गया और आशा
रसल का कैप्शन था कि I know this was coming, I am gonna stay quiet, मतलब ये सब उन्होंने कहा था।
I am gonna stay quiet.
तो हाँ, तो ये उनका था। हालांकि उन्होंने पोस्ट बाद में डिलीट कर दिया, ये क्रिक इन्फो ने डाला था, उन्होंने क्रिक इन्फो का ही आर्टिकल स्क्रीनशॉट मारा, का ले फोटो और ले कैप्शन और चलो जी।
तो thanks क्रिक इन्फो कि आपकी वजह से हमने ये देख लिया, क्योंकि उन्होंने डिलीट कर दिया था जैसा मनोज ने कहा।
हम्म हाँ हम्म तो ये उनका आर्टिकल था जिसके ऊपर फिल सिमंस की जो बात थी।
तो
तो ये थी भाई उनकी टीम।
और वो कह रहे हैं कि भाई फिनिशर कहाँ है वेस्ट इंडीज़ में, तो भाई अब बनना पड़ेगा ना, Rovman Powell को जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। हेटमायर अगर वहाँ पर खेलते हैं, हेटमायर अगर राजस्थान रॉयल्स के फिनिशर हो सकते हैं तो हेटमायर यहाँ के क्यों नहीं, Jason Holder क्यों नहीं यहाँ के, बाकी आपके अगर Odean Smith और ये सब खेलते हैं तो थोड़ा जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी इनको भी है अब।
यार ये तो ऐसे खिलाड़ी जो कहीं भी कोई भी खेल लेता है, ये अलग ही टीम है और ये बहुत टी ट्वेंटी के हिसाब से ऐसे ही क्रिकेट होता चाहिए, पर अब वो नहीं खेल पा रहे, बात अलग है।
हम्म बिल्कुल चलते हैं,
तो मनोज हम चलते हैं, ये थी वेस्ट इंडीज़ की टीम, आप देख सकते हैं। तो
अभी इजाज़त लेते हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब करें आप, साथ ही साथ जो है CINEMA BEAST को भी करें सब्सक्राइब और Sports Yaari डॉट कॉम जो हमारी वेबसाइट है वो भी विजिट करें। अभी आपसे इजाज़त लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।
जय भारत।